नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। काफी बच्चों के क्वेरी थे कि सर कांस्टेबल की भर्ती आ गई, कंप्यूटर ऑपरेटर एसआई और एएसआई जो लिपिक संवर्ग वाली भर्ती है, क्या वो कब देखने को मिलेगी, इस साल आएगी या नहीं आएगी, हम पता चले ओवर एज हो जाए। तो आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। जैसे आप लोगों को यहां पर समय नहीं देखना कि कांस्टेबल का भर्ती, जैसे आपको पता चला कितने पद हैं और इसी महीने में आएंगे और तुरंत विज्ञापन आपको आ गया, ऐसे ही आपका computer operator SI ASI confidential वाली जो भर्ती है वो भी आपको देखने को मिलेगी इस महीने के अंत या आप कह सकते हो 10 जनवरी तक आपको कहीं ना कहीं ये सूचना मिल जाएगा। तो ओवरऑल ये चांसेस मैक्सिमम है कि इस महीने के लास्ट में या 10 जनवरी से पहले पहले, ये बात ध्यान रखिएगा, ज्यादा चांस है कि महीने के लास्ट तक और 10 जनवरी, तो ये मान के चलिए कि 10 जनवरी से पहले ही आपको कंप्यूटर ऑपरेटर एसआई और एएसआई की भर्ती आपको देखने को मिल जाएगी। जो लिपिक संवर्ग की बात करें तो इसमें भी आपके 900 समथिंग post हैं और कंप्यूटर ऑपरेटर ग्रेड ए की भर्ती में भी आपके 900 पद हैं। तो टोटल 1800 पद के आसपास, 1850 पद के आसपास आपकी भर्ती आने वाली है। तो सभी लोग जो लोग एलिजिबिलिटी रखते हैं मैं बताऊंगा ओवरऑल, बाकी सबकी अलग-अलग मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का एक वीडियो बना दूंगा, वहां से आप देख सकते हैं कि कौन-कौन एलिजिबल हैं। अभी मैं मोटा-मोटा ये बता दे रहा हूं कि Notification कब आएगा, तो ये ध्यान रखो Notification 10 जनवरी से पहले आपको देखने को मिल जाएगा। एग्जाम कब होगा, क्या कांस्टेबल की तरह मात्र 50 दिन में आपका एग्जाम हो जाएगा? देखिए कांस्टेबल एक बड़ी भर्ती थी, 60,000 है, गवर्नमेंट को कहीं ना कहीं ये रिक्रूटमेंट दिखाना है और नियुक्ति पत्र वितरण करना है, तो आपका एग्जाम भी ज्यादा लेट नहीं होगा। इतना मान के चलिए कि अगर ये 50 दिन में हो रहा है तो आपका 60 दिन से ज्यादा नहीं जाएगा, 60 से 65 दिन, क्योंकि सभी प्रोसीजर फाइनल हो चुके हैं, एजेंसियां हो चुकी हैं, तो जाहिर सी बात है जब सब कुछ हो जाता है तो मैक्सिमम 2 महीना आपको समय मिलेगा। तो वही हम बोल सकते हैं इसमें भी 50 से 60 का समय मिलेगा, 60 दिन का, ये ध्यान रखिएगा जब भी Notification आएगा 2 महीने का आपको समय दिया जाएगा। अब तैयारी कहां से करें, तैयारी कहां से करें इसके बारे में हम बाद में आपको बताएंगे। और दूसरी बात है कि कौन-कौन भर सकता है फॉर्म, इस पर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए एक बार ध्यान दीजिएगा, कंप्यूटर ऑपरेटर जो आपका ग्रेड ए की जो भर्ती आएगी, इसके लिए आपको जो कंप्यूटर ऑपरेटर का इंतजार कर रहे हैं, ग्रेड ए की जो भर्ती आने वाली है, इसमें सबसे बड़ी बात कि आपका ट्वेल्थ जो होना चाहिए, ट्वेल्थ किसके साथ होना चाहिए? पीसीएम के साथ होना चाहिए, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ वाले। मतलब ओवरऑल मैं ये बात करूं आपसे कि फिजिक्स और मैथ तो पढ़ा होना ही चाहिए बंदे को, ये ध्यान रखिए। बाकी आप पीसीएम ही बोला जाता है, बाकी अलग से आपने मान लो बायोलॉजी लिए हो और आपने मैथ्स एक सब्जेक्ट डाल के कर लिया, आपके पास फिजिक्स केमिस्ट्री बायो था, आपने मैथ्स एक अलग से कर लिया तो वो भी चलेगा, ये ध्यान रखिएगा। ट्वेल्थ पीसीएम वाले और ओ लेवल, इसके साथ क्या चाहिए? ओ लेवल चाहिए आपका, या इसके इक्विवेलेंट जो शासनादेश है उसके अकॉर्डिंग यहां से इक्विवेलेंट की बात करें तो ये आपको मिल जाएगा कि इक्विवेलेंट कई सारी डिग्रियां हैं, मैं इस पर एक वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूं और वो भी देख सकते हो, और अलग से मैं भी बता दूंगा जब इसकी एलिजिबिलिटी अगर सही से आपको समझाऊंगा तो। तो ओवरऑल ट्वेल्थ पीसीएम और ओ लेवल या उसके इक्विवेलेंट आप कोई भी डिग्री रखे हो, चाहे बीसीए हो चाहे बीटेक हो, आप सब चलेगा। बीटेक किसी भी ब्रांच से हो, बस आप एक साल एज ए कंप्यूटर पढ़े होंगे तो वो ओ लेवल के इक्विवेलेंट माना जाएगा अगर आप पढ़े हैं तो, ये ध्यान रखिएगा। तो ये इसकी आपको पता चल गया। बाकी एसआई और एएसआई में आपका जो है क्या चाहिए, ग्रेजुएशन चाहिए, साथ ही साथ ओ लेवल चाहिए, ठीक है। एसआई मिनिस्टीरियल वाला में जो आता है, मिनिस्टीरियल कॉन्फिडेंशियल वाले में आपको क्या चाहिए, ग्रेजुएट होना चाहिए और साथ ही आपका ओ लेवल या इसके इक्विवेलेंट या इक्विवेलेंट। तो इक्विवेलेंट में आप जैसे आपने ग्रेजुएशन में एक साल किया हो या कोई डिप्लोमा एक साल का किया हो, इसमें भी चलेगा। ओ लेवल की इक्विवेलेंट वन ईयर का डिप्लोमा, लेकिन कहां से हो, किसी यूजीसी से हो या आप नीलेट से हो, ठीक है, यूजीसी अप्रूव्ड हो। ऐसा नहीं कोई ऐसी संस्था जो गांव में खुली चाहे कहीं भी गली कस्बे में खुली है, वो ऑथराइजेशन रजिस्ट्रेशन नंबर मिला है उससे नहीं, आपका यूजीसी अप्रूव्ड हो, एआईसीटीसी अप्रूव्ड हो, वही चलेगा, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो ये आपका मैंने मोटा मोटा बता दिया, ये ध्यान रखिए। अब मैं कैसे कह रहा हूं, आपने देखा इस पेपर की कटिंग के निकलने के कुछ दिन बाद कांस्टेबल की भर्ती आपके सामने देखने को मिली थी, ठीक है, मात्र पांच सात दिन के बाद आपको कांस्टेबल की भर्ती देखने को मिली। तो यहां पर भी आप बोल सकते हो कि यहां बोला दिसंबर के अंत तक, कब? दिसंबर के अंत तक क्या मिल जाएगा? दिसंबर के अंत तक तीन अन्य संवर्गों में भर्तियों का विज्ञप्ति जारी होगी, इनमें गोपनीय लेखा लिपिक संवर्ग के, ठीक है, SI ASI confidential ministerial accountant वाला जो आता है उसमें आपके 921 पद और कंप्यूटर ऑपरेटर ग्रेड ए के 930 पद। तो ये ओवरऑल अगर हम बात करें तो अठारह पद आपके यहां से भर्ती आ रही है। और प्रोग्रामर, कंप्यूटर प्रोग्रामर के 55 पद ये बढ़ भी सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा। तो इसका भी विज्ञापन जल्द आपके सामने देखने को मिलेगा। अब आते हैं कि तैयारी आप कहां से करोगे। सबसे बड़ी बात है कि कंप्यूटर ऑपरेटर की, तो कंप्यूटर ऑपरेटर में सबसे बड़ा जो चंक है बच्चों वो आपका कंप्यूटर का है। सबसे बड़ा अगर हम कंप्यूटर ऑपरेटर की बात करें तो इसमें आपको तैयारी किसकी करनी है, कंप्यूटर ऑपरेटर में बेसिकली आपका सिलेबस बहुत ही बढ़िया और जबरदस्त ओ लेवल के अकॉर्डिंग सिलेबस आपका है। मतलब आपके कंप्यूटर संभाग से कितने 80 प्रश्न आते हैं और मैंने ऑलरेडी एक बैच कंप्यूटर ऑपरेटर का मतलब ऑलमोस्ट 90% उसका फिनिश हो चुका है, कुछ पोर्शन बाकी है, बस विज्ञापन का हम इंतजार कर रहे थे, उसे भी कंप्लीट करेंगे। और साथ ही साथ एक नया बैच जो आप लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे कई बार हमसे, कई बार आप लोग फोन करके कमेंट करके बोल रहे थे सर कंप्यूटर ऑपरेटर का बैच कब आएगा, तो इसके लिए पूरा एक संपूर्ण बैच आपका जो कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए, जिसमें सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण टॉपिक आपका जो है, अगर हम बात करें सिलेक्शन जो दिलाएगा, टर्निंग पॉइंट है, वो कंप्यूटर के 80 क्वेश्चन है। बाकी आपका क्या है, जीएस के 40 प्रश्न है और आपका रीजनिंग, रीजनिंग के आपके 40 प्रश्न है। तो ये आपके यहां पर हम बात करें जितना ये दोनों मिलकर है उतना वो अकेले है। तो हमारा जो बैच डिजाइन किया जाएगा उसमें संपूर्ण रहेगा, आपका कंप्यूटर भी रहेगा, जीएस भी रहेगा और रीजनिंग का भी संभाग रहेगा। और कंप्यूटर मैं ही पढ़ाता हूं, आपको कंप्यूटर में कहीं भी एक परसेंट दिक्कत नहीं पड़ेगी, चाहे वो प्रोग्रामिंग हो, जावा, जावा स्क्रिप्ट, जो भी आपको फॉक्स प्रो डेटाबेस में जो भी पढ़ना हो, उससे पहले भी मैंने क्लास पढ़ा रखी है, इससे पहले भी मैंने यूट्यूब पे बहुत सारे कंप्यूटर की क्लासेस ले रखी हैं। अगर आपको क्वालिटी चेक करना है तो आप यूट्यूब पे जाके क्वालिटी चेक कर लीजिएगा कि आपके स्टैंडर्ड से मैंने कंप्यूटर ऑपरेटर, कोई कंप्यूटर ऑपरेटर का पेपर तक नहीं सॉल्व कराया है, मैंने बुलियन अलजेब्रा का पेपर सॉल्व कराया, जाके देखिएगा। और उसी वजह से बच्चे आके आज भी हमसे कहते हैं कि सर बैच ले आइए। इसी वजह से मैं ये बैच ले आ रहा हूं क्योंकि आपने रिक्वेस्ट किया है। मैं ऑलरेडी एक बैच पढ़ा चुका था तो मैं सोचा था हो चुका, लेकिन आप लोगों के रिक्वेस्ट में कि नहीं सर लाइव पढ़ना अच्छा लगता है, इस वजह से ये बैच कंप्यूटर ऑपरेटर और SI ASI, ASI ASI में थोड़ा सा कंप्यूटर का संभाग जो आपका, अगर हम लिपिक की बात करें, सिलेबस आपको वही पढ़ना है, जो सिलेबस इनको पढ़ना है 80 क्वेश्चन के लिए, वही सिलेबस आपके एसआई और एएसआई मिनिस्टीरियल कॉन्फिडेंशियल वालों को भी पढ़ना है, लेकिन नंबर ऑफ क्वेश्चन इनका 25 रहेगा।
इनके में नंबर ऑफ क्वेश्चन 25 रहेगा, इनके में मैथ, रीजनिंग, ठीक है, आपका जीएस, <clears throat> उसके बाद से हिंदी का भी संभाग रहेगा, कंप्यूटर का रहेगा तो रहेगा ही रहेगा, मात्र 25 क्वेश्चन रहेगा। तो सिलेबस तो आपको पूरा वही पढ़ना है, बस थोड़ा सा आपका जो एक तरह से बोला जाए लेबल जो होता है वो अलग रहेगा। आपके क्वेश्चंस को इन टॉपिक से बहुत कम रहेंगे। जो यहां पर बुलियन उलियन अलजेब्रा की बात करें तो यहां नहीं पूछता, लेकिन यहां पूछता है, ठीक है, ये चीजें ध्यान रखिएगा। तो इन दोनों का एसआई, एएसआई और कंप्यूटर ऑपरेटर का सेपरेट बैच आ रहा है, अलग अलग बैच रहेगा। जिनको दोनों पढ़ना होगा वो एक बार संस्था पर बात कर लेंगे, आपको पता चल जाएगा। तो जो बच्चे इंटरेस्टेड हैं, अगर वो कोर्स लेना चाहते हैं तो nine four five triple zero six double zero seven और इक्यानवे उनतीस उनहत्तर सत्तर अस्सी पर क्वेरी कर सकते हैं, जिनको दोनों बैच लेना हो, एसआई, एएसआई और कंप्यूटर ऑपरेटर, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। जिनको इंडिविजुअल पढ़ना हो ये ध्यान रखिए, इनको लिए हमने बैच लॉन्च किया है, ये ध्यान रखिएगा। कंप्यूटर ऑपरेटर एसआई और एएसआई, ये बैच आपका टोटल 1600 का है और अभी आपको ऑफर प्राइस में दिया जा रहा है ये बैच, और इसकी प्राइस होगी सात सौ निन्यानवे, सात सौ निन्यानवे जीएसटी जरूर ध्यान रखिएगा, ये हमें पे करना पड़ता है। लेकिन आप लोगों के रिक्वेस्ट पर फर्स्ट 50 स्टूडेंट को, कितने फर्स्ट 50 स्टूडेंट को जीएसटी में हम क्या करेंगे, आपको छूट दे देंगे, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। 50 पहले स्टूडेंट जो एडमिशन लेंगे इनके लिए जीएसटी नहीं लगेगा, मात्र वो 799 में बैच को परचेस कर सकते हैं। बैच कब से स्टार्ट होगा, तो आपका जो बैच होगा वो स्टार्ट होगा 8 जनवरी से। कब से? 8 जनवरी के बाद से आपका बैच स्टार्ट होगा। अभी जो रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, जिनको मेरे क्वालिटी पर, मेरे पढ़ाने पर, कंप्यूटर पे पूरा विश्वास है, वो बच्चे एडमिशन ले सकते हैं। बाकी जिन्हें ये लगता है कि नहीं क्लास शुरू होने के बाद लेना है, तो भैया आप फ्री हो माइंड से कि आप 8 तारीख के बाद एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। 8 तारीख से इस बैच को प्रॉपर रन कराया जाएगा, आपकी क्लासेस लगेंगी शेड्यूल वाइज सभी चीजों की, तो ये ध्यान रखिएगा। तो आपका जो ये डाउट था कि इतने बड़े सिलेबस को हम कहां से पढ़ें, तो उसके लिए ना आपको, अगर मैं बात करूं कि सर बुक आप लोग पूछते रहते हो, सर कंप्यूटर ऑपरेटर की किताब बता दो, कहां से बता दें, ये भर्ती हमेशा आती नहीं है, कभी कभार आती है, तो ये इस पर कोई भी फोकस्ड नहीं करता है। इसके जो नोट्स मैं दूंगा आपको वही आपकी किताब होगी, क्योंकि अलग-अलग किताबें आपको नहीं पढ़ना है। क्योंकि अगर मैं बता दूं ओ लेवल की किताब पढ़ लो तो उतना डीप भी नहीं पढ़ना है, जितना जरूरत है उतना पढ़ना है। तो उसके लिए मैं आपको यूनिट वाइज जैसे जैसे पढ़ाता जाऊंगा वैसे वैसे आपको नोट्स प्रोवाइड कराता जाऊंगा। हाँ, इस बैच में खासियत क्या है, एक बात ध्यान रखिएगा, इस बैच में आपको क्या-क्या मिलेगा इस बात पर ध्यान दीजिए। इस बैच में आपको हाँ, यहां पर लाइव और रिकॉर्डेड दोनों माध्यम से आपको क्लासेस प्रोवाइड की जाएंगी। स्टडी मटेरियल पूरा नोट्स दिया जाएगा, कोई भी बाहर से नोट्स नहीं लेना, और इसमें टेस्ट भी इंक्लूडेड है, इसीलिए इसकी प्राइस इतनी है। आप जो कह रहे हो कि सर प्राइस जो अगर ऐसा जिनको लगेगा, भाई देखो 80 क्वेश्चन आपको एक ओ लेवल, एक टेक्निकल, एक प्रोफेशनल कोर्स पढ़ाया जा रहा है, और कहीं भी प्रोफेशनल कोर्स जो है इतने में नहीं मिलता है, आप भी समझ सकते हो, ठीक है। तो आपको टेस्ट भी यहां पर इंक्लूडेड रहेगा, टेस्ट की संख्या हम नहीं बताएंगे, टेस्ट की संख्या जितना हो सकता है मैं कराने की कोशिश करूंगा, ठीक है। डाउट सेशन इंक्लूड रहेगा, साथ ही साथ टेस्ट के साथ मैं सेक्शनल भी आपको दे दूंगा, सेक्शनल टेस्ट भी आपको यहां पर मिल जाएंगे, ये ध्यान रखिएगा। और इसकी वैलिडिटी टिल एग्जामिनेशन तक वैलिड रहेगा ये बैच, ये ध्यान रखिएगा। तो जिन्हें भी इनरोल करना, अभी 50 स्टूडेंट पर जीएसटी को मैंने छूट दे दिया, आप जीएसटी नहीं लगेगा, मात्र आप 799 में इसका एनरोलमेंट कर सकते हैं। क्लासेस आपको मैंने पहले बता दिया, आप ज्वाइन करोगे या ज्वाइन कैसे करना है, तो ज्वाइन करने के लिए आपको क्या करना है कि Pariksha Plus ऐप इंस्टॉल करना है, ठीक है। Pariksha Plus ऐप इंस्टॉल करो, वहां पर जाइए और वहीं से आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं रजिस्टर करने के बाद, या live dot Pariksha plus dot O R G, live dot Pariksha plus dot O R G, यहां से आप जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। समय एकदम नहीं मिलेगा, मैक्सिमम आपको दो मंथ का समय मिलेगा, ठीक है। एग्जाम आपका जल्द ही हो जाएगा, जैसे अभी आयोग को देखा गया है कांस्टेबल में जो रूप इन्होंने अपनाया है, तो दो से हम इतना मान सकते हैं दो से ढाई महीना, क्योंकि हमारा टारगेट यही है। और जो आपका कोर्स है, ऐसा भी नहीं है कि पंद्रह दिन में हम फिनिश कर दें, मिनिमम का मुझे साठ प्लस लेक्चर लेना पड़ेगा सिर्फ कंप्यूटर के लिए। तो आप समझ सकते हो कि साठ दिन क्लास चलाऊंगा तभी तो होगा, मुझे डबल डबल दो दो घंटे की क्लास चलानी पड़ेगी आपकी, तो ये ध्यान रखिएगा। तो ये तो मैं एक मान रहा हूं कि इतने महीने में मुझे कोर्स करना है कंप्लीट, तो दो से ढाई महीने जो मिलेंगे इसी में आपको पढ़ना है। तो लेट जिन्हें भाई कंप्यूटर ऑपरेटर की जॉब लेना है वो तो मेरे अकॉर्डिंग मेरा सजेशन है लेट ना करिए, आप बैच ज्वाइन करिए, आठ तारीख से स्टार्ट है। जिनको ये लगता है कि समय कम पड़ेगा, मेरा एक रिकॉर्डेड बैच है उसे आप ले सकते हो। जिनको लाइव पढ़ना है लाइव में पढ़ सकते हैं। कोई दिक्कत कोई समस्या, अगर आपको कुछ भी दिक्कत है तो आप वीडियो में जरूर कमेंट करिए, हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपके समस्याओं को समाधान किया जाए। किसी भी प्रकार की दिक्कत है तो नीचे जो नंबर चल रहा है या ये जो नंबर लिखा गया है इन पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। जो भी इंफॉर्मेशन आएगी उसके साथ मैं फिर से मिलूंगा आप लोगों के साथ। चलिए इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूं। मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, जबरदस्त रहिए।